Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज हम बना रहे हैं मखाना पनीर। ये हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं जिसे हम रेसिपी में यूज़ करेंगे। अब हम एक बाउल लेंगे और उसमें paneer क्यूब्स डालेंगे। अब हम इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, red chilli powder, salt, one tablespoon cream. इन सभी को अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अब हम एक मिक्सचर जार लेंगे, उसमें onion, tomato, green chilli, ginger, garlic, इन सभी का पेस्ट बना लेंगे। और एक कढ़ाई लेंगे, उसमें मखाने को रोस्ट करेंगे। हमने वन कप मखाने लिए हैं। रोस्ट होने के बाद इसे निकाल लेंगे और उसी कढ़ाई में टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद हम मैरिनेटेड paneer को डालेंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। हम इसे बोथ साइड्स फ्राई करेंगे। हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, लाइट फ्राई ही करना है। फ्राई होने के बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम सेम कढ़ाई में ऑयल डालेंगे और इसमें जीरा डालेंगे। जीरा को अच्छे तरह से रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट होने के बाद हम इसमें चॉप्ड किए हुए ओनियंस डालेंगे। इसे लगभग टू थ्री मिनट्स के लिए फ्राई करेंगे। फ्राई होने के बाद हम इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था उसे डालेंगे और थोड़ा सा वाटर डाल देंगे।
इसे लगभग टू थ्री मिनट्स के लिए फ्राई करेंगे। फ्राई होने के बाद हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और हम रेड चिली पाउडर डालेंगे, Cumin powder, coriander powder, salt डालेंगे। इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसे टू थ्री मिनट्स के लिए फ्राई करेंगे। हम फ्लेम को लो ही रखेंगे। टू मिनट्स के बाद हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला डाल के हम लगभग टू मिनट्स के लिए फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे। थ्री मिनट्स के लिए फ्राई करेंगे और फिर इसमें ग्रेट किए हुए paneer डालेंगे। paneer डाल के अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे। paneer को ग्रेट करके डालने से हमारी ग्रेवी बहुत ही थिक और टेस्टी बनती है। अब हम इसमें मखाना डालेंगे जो हमने रोस्ट किए हुए थे। अच्छी तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम इसमें फ्राई किए हुए paneer डालेंगे। इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे तरह से मिले। हम इसे लगभग टू मिनट्स के लिए फ्राई करेंगे। फ्लेम लो ही रखेंगे, नहीं तो paneer जलने लगेगा। फ्राई होने के बाद हम इसमें थोड़ा सा वाटर डालेंगे। अच्छे तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स होने के बाद हम इसमें वन कप वाटर और डालेंगे। आप चाहें तो और वाटर भी डाल सकते हैं। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे तरह से मिलाएंगे और इसे ढक के थ्री मिनट्स के लिए पकाएंगे। थ्री मिनट्स के बाद इसे फिर से चला देंगे।
अब इसे टू मिनट्स के लिए बॉईल करेंगे। बॉईल होने के बाद फिर से हम इसे चलाएंगे। लगभग फाइव मिनट्स कुक होने के बाद हम इसे सर्व करेंगे। आप इसे नान, पूड़ी, रोटी, पराठे के साथ खा सकते हैं। आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हमारे अगले videos देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.